हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है हेमलता और मैं आपका स्वागत करती हूँ myfoodmine में। आज हम बनाने जा रहे हैं pizza, homemade pizza, बिल्कुल बाज़ार जैसा और तवे पर, जिसे बनाना बहुत इजी है और खाने में बिल्कुल बाज़ार वाला टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए। चलिए फिर बनाते हैं हम हमारा pizza. यहाँ पर मैंने आधा कप दही ली है और यहाँ पर मैंने अब थोड़ा सा salt लिया है। salt आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच baking powder लिया है और अब हम वन फोर्थ टी स्पून ही baking soda लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब मैंने यहाँ पर आधी चम्मच चीनी ली है, sugar ली है और sugar से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल लिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो हमारा baking powder और baking soda है वो अच्छी तरह से एक्टिवेट हो जाए। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स करना है इसे। और अब मैंने यहाँ पर कोई आधा किलो करीब मैदा ली है और अब हमें इसे अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। हमें pizza, instant pizza बनाना है तो इसलिए मतलब हमने इसमें baking powder और baking soda दोनों का यूज़ करा है। ये देखिए इस तरह से अब इसमें पानी डालकर हमें इसको एक डो तैयार करना है, एक सॉफ्ट डो बनाना है हमें इसका। देखिए इस तरीके से हमें इसका डो बनाना है। ये देखिए हमारा डो तैयार है और अब हम इसे थोड़ा सा इस पर घी या तेल लगाकर इसको आधा घंटा रेस्ट पर रख देते हैं। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छे से ग्रीस करना है। इसके ऊपर अच्छे से घी तेल जो भी आप लगाना चाहें, घी या तेल, वो लगाकर इसको कम से कम आधा घंटे के लिए इसे आप छोड़ दीजिए ताकि जो हमारा baking powder है और baking soda है वो अच्छे से अपना काम कर दे और इसको एक सॉफ्ट बना दें। अब इसको साइड पे रख दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आधा घंटा हो चुका है और अब हम हमारा pizza base के लिए डो को देखते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है ये। अब हम इसमें एक बारी फिर से थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से मिक्स अप कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से। इस तरह से करने से जो हमारा pizza का बेस है ना वो बहुत अच्छा बनता है। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो मार्केट में pizza base ईज़िली अवेलेबल होता है, आप वहाँ से भी pizza base लाकर और अपने घर पे बहुत आराम से pizza बना सकते हैं। ये देखिए अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेते हैं। मैंने करीब यहाँ पर चार pizza base बनाने के लिए मैदा को गूंधा है। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसको एक रोटी की तरह बेल लेते हैं। ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। आप चाहें तो इसको हाथों से भी कर सकते हैं या फिर बेलन से भी आप इसको इस तरह से बेल लीजिए। ये देखिए इस तरह से। और अब मैं यहाँ पर फॉक की हेल्प से इसमें छोटे छोटे होल्स कर रही हूँ ताकि ये फूले नहीं, वरना ये तवे पर जाएगा और फूल जाएगा। इसलिए इसमें ये होल्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये फूले नहीं। ये देखिए इस तरह से मैंने सब पे होल कर दिए हैं। और अब यहाँ मैंने एक तवा लिया है और तवे को मैंने ग्रीस कर लिया है। इस पर थोड़ा सा oil लगा के उसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। और जो हमने अब pizza base बनाया है इस पर वो डाल देते हैं और अपने हाथों की हेल्प से उसको अच्छी तरह से इक्वली फैला लेते हैं। और अगर कहीं पे आपको लग रहा है कि मोटा है तो अपने हाथों की हेल्प से आप उसको अच्छी तरह से प्रेस कर लीजिए, दबा दीजिए वहाँ से। और यहाँ पर दो चम्मच करीब pizza sauce मैंने इस पर लगाई है। दो से तीन चम्मच pizza sauce इस पर बहुत आराम से लग जाएगी। और हमने जो वेजिटेबल्स काटी हैं अब हम वो इस पर लगा लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे ऑनियंस लगाई हैं और capsicum और टमाटर, टमाटोज़ को भी मैंने इस पर अच्छी तरह से लगा दिया है। और अब हम यहाँ पर boiled corn, मक्का के दाने मैंने उबाल लिए थे, स्वीट कॉर्न थे ये, मैंने इनको थोड़ा सा उबाल लिया और इस तरह से हम अपने pizza पर डाल देते हैं। और ये देखिए अब यहाँ पर मैंने cheese डाला है। cheese आप मोज़रेला cheese भी ले सकते हैं और सिंपल cheese भी ले सकते हैं आप यहाँ पर। देखिए इस तरह से हमारा जो pizza है वो अब कुक होने के लिए बिल्कुल तैयार है। और इसको हम साइड से कर देते हैं ग्रीस ताकि जो हमारे किनारे हैं pizza के वो भी बहुत अच्छी तरह से सिक जाएं। ये देखिए बिल्कुल तैयार है और अब हमने इसे गैस पर रख दिया है कुक होने के लिए। अब इसको हम ढक देते हैं। कम से कम छः सात मिनट के लिए आपको इसे लो फ्लेम पर इसी तरह से गैस पर रखना है ताकि ये बहुत अच्छे से अंदर तक सिक जाए। ये देखिए हमारा pizza बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं खाने कितना टेस्टी ये देखने में लग रहा है, खाने में भी ये बहुत टेस्टी है। अब इसको हम काट लेते हैं। ये देखिए pizza कटर से या चाकू से आप इसको बहुत ईज़िली काट सकते हैं। देखिए मैंने इसको काट लिया है। बहुत टेस्टी लगता है ये खाने में। फ्रेंड्स अगर आपको ये बिल्कुल मार्केट जैसा लुक दे रहा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखिए कितना अच्छा देखने में इतना अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। अब हम इस पर chilli flakes डाल लेते हैं। अगर आपके पास सीजनिंग है, pizza सीजनिंग है तो आप वो भी वो भी डाल सकते हैं इस पर। ये देखिए हमारा pizza बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। चलिए फिर इसे खाते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe करिए मेरे चैनल को। बहुत टेस्टी लग रहा है। Thanks for watching.